स्वागत है आप सभी का Shiv DP learning channel पर। कक्षा 10 UP board exam 2023 की बेहतरीन तैयारी के लिए Shiv DP learning channel आप सब लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। जी हाँ, इस समय हम आपको कक्षा 10 के विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को सॉल्व करा रहे हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि इस साल आपसे बहुविकल्पी प्रश्न हर सब्जेक्ट में 20 नंबर के पूछे जाएंगे और मैं आपका पूरा 20 नंबर पक्का कराने के लिए एक स्पेशल सीरीज़ यहाँ पर हमने स्टार्ट किया है। और अगर आप ये पूरा सीरीज़ कर लेते हैं तो निश्चित तौर पर आपको 20 में जो ये 20 का 20 नंबर आपको ज़रूर मिलेगा। और आज का पाठ हमारा जो है अम्ल क्षार लवण, 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। और अगर आप पहले से जानकार हैं तो ये भी आप बताइएगा कि आपको पहले से कितने प्रश्नों का आंसर यहाँ पर पता था, तो वीडियो में कमेंट जर-, करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए हमारे सामने यहाँ पर जो पहला प्रश्न आया है उसमें लिखा है बेकिंग सोडा बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। तो बेकिंग सोडा बनाने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? खाने का सोडा, ऑप्शन बी है धावन सोडा, ऑप्शन सी है विरंजक चूर्ण और ऑप्शन डी है यहाँ पर आपका इनमें से कोई नहीं। तो आप ध्यान दीजिए बेकिंग सोडा बनाने के लिए जो है आप जिस मतलब की, अ, चीज़ का उपयोग करते हैं वो खाने का सोडा होता है। क्या होता है? खाने का सोडा। तो बेक, बेकिंग सोडा को बनाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? खाने का सोडा। क्योंकि देखिए बेकिंग सोडा भी आप खा मतलब कि खाते हो तो जाहिर सी बात है, आ, आ, जो पाव रोटी वगैरह होता है उसमें मतलब कि इसका उपयोग किया जाता है। तो धावन सोडा तो आप डालोगे नहीं, विरंजक चूर्ण तो आप डालोगे नहीं, तो डालोगे क्या? खाने का सोडा। ये बात ध्यान दीजिएगा। अब हमारा अगला प्रश्न है अम्ल वे पदार्थ हैं जो, ये तो सबको मालूम होना चाहिए, जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस देते हैं, बिल्कुल नहीं। जलीय विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं, बिल्कुल नहीं। जलीय विलयन में हाइड्रोनियम आयन देते बनाते हैं। जलीय विलयन में H plus आयनों की सांद्रता कम कर देते हैं। तो देखो यहाँ पर आप सभी को थोड़ा सा मिस्टेक हो सकता है। तो यहाँ जो अम्ल होंगे वो जलीय विलयन में एच थ्री ओ प्लस देते हैं। कुछ बच्चे जो पढ़े होंगे वो, वो मतलब यहाँ पर हाइड्रोजन आयन देखकर तुरंत इस पर टिक लगाएंगे। तो ज़रा आप देखो कि आपने, आपके सर ने पढ़ाया क्या था। आपके सर ने पढ़ाया था कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में H plus देते हैं। तो क्या यहाँ पर ऐसा लिखा है H plus देते हैं? यहाँ तो लिखा है जलीय विलयन में H plus आयनों की सांद्रता को कम कर देते हैं। तो जिल-, बिल्कुल नहीं, यहाँ पर कम क-, अगर H plus जो मतलब कि देगा वो उसमें बढ़ाएगा कि कम करेगा, तो यानी बढ़ाएगा। इसका मतलब ये चौथा जवाब आपका नहीं होगा, तीसरा जवाब होगा। तो सर को, आप कहोगे सर यहाँ पर हम H plus पढ़ कर आए हैं, एच थ्री ओ प्लस कैसे हो गया? तो आप सभी को पता होगा कि अम्ल H plus दे देंगे तो H plus किस में देंगे? जलीय विलयन में। तो जलीय विलयन में पहले से एच टू ओ रहता है तो वो एच टू ओ इस H plus को रिसीव कर लेगा तो एच थ्री ओ प्लस बन जाएगा आपका। तो इसलिए आपका जो यहाँ पर जवाब सही होगा वो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा और पहले वाले का ऑप्शन नंबर ए।
तीसरा प्रश्न हमारे पास है, क्रिस्टलीय धावन सोडा में क्रिस्टलन जल के अणुओं की संख्या होती है। तो जो हमारा धावन सोडा होता है उसमें जल के अणुओं की संख्या कितनी होती है? तो मैं आपको सबसे पहले धावन सोडा का सूत्र बताता हूँ। तो इसका सूत्र होता है N A two C O three, क्या होता है? N A two C O three into ten H two O, ठीक, N A two C O three into ten H two O. तो क्रिस्टलन जल, जल कितना है यहाँ पर? दस ठो। तो जाहिर सी बात है आप सभी को मालूम होना चाहिए कि धावन सोडा जो होता है उसमें क्रिस्टलन जल के अणुओं की संख्या कुल कितनी होती है, उसमें क्रिस्टलन जल के अणुओं की संख्या टोटल आपका जो अगर होता है वो आपका दस होता है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, जिप्सम का रासायनिक सूत्र है, जो आप सभी का जिप्सम होता है इसका रासायनिक सूत्र है। तो देखिए जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four into two S two O, और ये जो आपका है ये रासायनिक सूत्र होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, ठीक, किसका होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का। जिप्सम का बात करोगे तो C S O four into two S two O gypsum का रासायनिक सूत्र होता है। नंबर नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पर आपका है एस्टिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है, चूंकि इसमें पानी की मात्रा अधिक होती है, यह एक अकार्बनिक अम्ल है, इसके आयनन की मात्रा कम होती है, इस यह एक कार्बनिक अम्ल है। तो देखिए दुर्बल अम्ल बोले चाहे प्रबल अम्ल बोले तो ध्यान दीजिएगा उसके आयनन की मात्रा ही उसका डिसाइड करेगी कि वो दुर्बल है कि प्रबल है। आयनन की मात्रा कम तो जाहिर सी बात है अम्ल दुर्बल। तो यहाँ पर यह आपका सही जवाब हो जाएगा कि इसकी आयनन की मात्रा जो है कम है, इस वजह से एस्टिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है। नंबर नेक्स्ट आपका है निम्नलिखित में से प्रबल अम्ल है। तो हमारे पास यहाँ पर एच टू ओ दिया है, एच टू एस दिया है, H two S O four दिया है और C S three C double O S दिया है। तो एच टू ओ तो भाई हालांकि उसको आप अम्ल मत मानिए, ठीक, तो एच टू ओ हटा दीजिए क्योंकि वो उदासीन होता है। अब यहाँ पर हमें बचे हुए तीन ऑप्शन में चेक करना है, ये तीनों अम्ल हैं, तो कौन सा आपका जो है आ, कैसा अम्ल पूछा है? प्रबल। तो मैं आपको प्रबल अम्ल का तीन नाम बता रहा हूँ, यही हमेशा आपसे पूछा जाएगा जब भी ऑप्शन में आएगा। ये आपका है पहला वाला एच एन ओ थ्री, ये एक प्रबल अम्ल है। दूसरा वाला H two S O three, क्या H two S O four, sorry H two S O four, और अगला आपका एक को मैं ले लेता हूँ एच सी एल। ये प्रबल अम्लों की श्रेणी में आते हैं। कैसे अम्लों की श्रेणी में आते हैं? प्रबल अम्लों की श्रेणी में आते हैं। तो जरा आप यहाँ पर ऑप्शन देखकर ये बताइए कि क्या H two S O four था? जी हाँ, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। अब दुर्बल अम्ल की बात करें तो देखिए आपका एच एच एन ओ थ्री प्रबल हो गया, एच सी एल प्रबल हो गया, एच टू एस ओ प्रबल हो गया, अभी हमने बताया, तो दुर्बल कौन हो जाएगा? एच सी एन। अगर आप प्रबल याद रखते हो तो दुर्बल का आराम से बता लोगे, ठीक, ये बात ध्यान दीजिए। नंबर नेक्स्ट की बात करें जो आपका अगला क्वेश्चन है नौवां, ये आपका नौ आठवां नंबर क्वेश्चन, निम्न में प्रबल क्षार है।
तो देखिए प्रबल क्षार आप ध्यान दीजिए, अगर NaOH आए और KOH आए तो ये पूरे क्षारों में सबसे ज़्यादा प्रबल हैं। चाहे आप NaOH और KOH की अगर आप तुलना करेंगे ओवरऑल पूरे मतलब कि क्षारों में, तो NaOH KOH सबसे ज़्यादा प्रबल हैं। अब आप यहाँ पर कहोगे कि NaOH और KOH में कौन ज़्यादा प्रबल है, तो जवाब होगा यहाँ पर KOH। ठीक, ये बात ध्यान दीजिएगा। तो अब हम यहाँ पर लेते हैं, देखते हैं कौन सा ऑप्शन है, तो आपका KOH है, तो जाहिर सी बात है सबसे प्रबल क्षार हो जाएगा। अगला है प्रबल अम्ल के जलीय विलयन में किसका आधिक्य होता है। प्रबल अम्ल है तो जाहिर सी बात है H प्लस आयनों का आधिक्य होगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। उदासीन विलयन के लिए कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है, ये सत्य है। हाइड्रोजन आयन सांद्रण दस की घाते माइनस सात होता सत्य है। हाइड्रोक्सिल आयन दस की घाते माइनस सात मोल प्रति लीटर होता सही है। देखिए उदासीन विलयन में हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्सिल आयन की सांद्रता बराबर होती है और वो होती कितना है, दस की घाते माइनस सात मोल प्रति लीटर। तो जाहिर सी बात है जीरो जो है, जिसका पीएच मान जीरो है, वो आपका जो है उदासीन नहीं हो सकता, क्योंकि ये जीरो छः से कम है और छः से कम पीएच मान वाले अम्लीय होते हैं, इसलिए जो है ये आपका यहाँ पर असत्य कथन हो जाएगा। नंबर नेक्स्ट आपका है कि एक विलयन में हाइड्रोक्साइड आयनों की सांद्रता इतनी है तो आप विलयन का पीएच मान ज्ञात कीजिए। मैं एक ट्रिक बताता हूँ, पीएच मान के जितने भी क्वेश्चन हैं सब आप ट्रिक से हल कर देंगे। अगर हाइड्रोक्साइड ओ हाइड्रोक्साइड आयन दिया रहे, मतलब ओ एच माइनस की सांद्रता दिया रहे, तो जितना उसकी सांद्रता की घात है माइनस में, उसका पहले आप प्लस बना लो। क्या बना लो, प्लस में उत्तर ले लो। तो उसका प्लस में जब आप उत्तर लोगे तो आपका यहाँ पर माइनस बारह है, तो अगर आप यहाँ पर देखिए प्लस बारह लेते हैं, कितना लेते हैं, प्लस बारह लेते हैं, तो इस प्लस बारह वाली वैल्यू को चौदह में से घटा दीजिए। चौदह में से घटाने पर आपको कितना मिलेगा, दो। तो इसका जो पीएच वैल्यू है वो कितना हो जाएगा, दो, हाइड्रोक्सिल आयन के केस में। और हाइड्रोजन आयन दिया रहेगा तो जितनी घात रहेगा एग्जैक्ट वही रख देना, तो इसका जो उत्तर आएगा, चूंकि हाइड्रोक्सिल आयन था इसलिए इसका उत्तर दो आएगा। नंबर नेक्स्ट, एक विलयन का पीएच मान चार है, तो जब पीएच मान चार है तो ये अब एग्जैक्ट इसी को माइनस में घात लगा दो दस की घात, तो ये आपका मतलब कि हो जाएगा हाइड्रोजन आयन सांद्रण, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक, शुद्ध जल का पीएच मान सात याद रखना, ये तो आपको याद रखना ही पड़ेगा और शायद आपको याद भी होगा। शून्य पीएच वाला विलयन होता है अम्लीय, अभी यहाँ पर चर्चा कर दिए क्योंकि वो उदासीन तो हो नहीं सकता। सात से कम वाले जितने भी बिल मतलब कि पीएच वैल्यू होते हैं वो सब अम्लीय होते हैं। अम्लीय पीएच, अम्लीय विलयन का पीएच मान है सात से कम, तो देखिए सात से कम ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन एक दूसरे से मैच कर रहे हैं, बस अलग-अलग तरीके से देकर आपसे पूछ सकता है।
नंबर नेक्स्ट बात करेंगे आपका जो सोलहवां नंबर क्वेश्चन इसमें लिखा है हाइड्रो, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की शक्ति दस की घाते माइनस दो एन, एन मतलब नॉर्मलता है, पीएच ज्ञात कीजिए। तो देखिए अगर आप यहाँ पर देखिए हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सिल आयन को जब आप, सॉरी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को तोड़ेंगे तो उतना ही सीएल मिलेगा, उतना ही एच मिलेगा, मतलब दोनों की सांद्रता बराबर होगी। तो दस घाते माइनस दो इसका भी होगा उसका भी होगा, तो इसका मतलब जो है दस घाते माइनस दो सांद्रता है, तो इसको प्लस में लो। अगर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता देती है तो डायरेक्ट हम प्लस में लेकर उत्तर देख लेते हैं, कितना है आपका दो, तो जाहिर सी बात है आपका इसका उत्तर कितना हो जाएगा दो। एच टू एस विलयन का पीएच मान है जीरो, सात से कम, सात, सात और सात से अधिक, ये हमारे पास ऑप्शन है। तो एच टू एस जो है अगर आप इसको जल में डालेंगे तो जाहिर सी बात है एच प्लस बनेगा और एस डबल माइनस बनेगा और दो ठो एच प्लस बनेगा। तो मैं ये आपसे यहाँ पर बता रहा हूँ कि एच प्लस जिस विलयन में बन, मतलब जिस पदार्थ का विलयन में एच प्लस मतलब आयन होता है वो क्या होता है अम्ल, और अम्ल का पीएच मान किससे कम होता है सात से कम। तो यहाँ पर ये पहले पता करना था कि पदार्थ क्या है, तो पदार्थ अम्ल है, इस वजह से इसका पीएच, पीएच मान जो है सात से कम होगा। नंबर नेक्स्ट है ए बी सी डी विलयनों में से पीएच मान इनके जो हैं दिए गए हैं ग्यारह, नौ दशमलव पाँच, नौ, तीन दशमलव पाँच और छः दशमलव पाँच। सर्वाधिक क्षारीय होगा। देखिए सात से कम वाले पीएच मान जो होते हैं वो अम्लीय होते हैं, सात से अधिक वाले पीएच मान क्षारीय होते हैं, और सात से जितने ही अधिक रहेगा उतने ही ज़्यादा क्षारीय रहेगा। तो सात से जितनी ज़्यादा अधिक में यहाँ पर क्या आ रहा है ग्यारह, और एक इसका है ए का, तो ए वाला विलयन जो है सर्वाधिक क्षारीय होगा, याद रखिएगा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। फिनाप्थलीन, क्षारीय विलयन में फिनाप्थलीन का रंग जो होता है वो कैसा होता है, ये आप सभी को यहाँ पर बताना है। तो जाहिर सी बात है वैसे तो वो पिंक कलर का होता है, लेकिन आप पिंक तो दिया नहीं है, तो यहाँ पर हम लाल पर टिक कर लेंगे। क्षारीय विलयन में मेथिल आरेन का रंग कैसा होता है ये हमें यहाँ पर बताना है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो आपका हो जाएगा पीला, आप लोग याद रखिएगा। तो क्षारीय विलयन में मिथिल ऑरेंज का पीला और क्षारीय विलयन में फिनाप्थलीन का रंग जो है वो लाल होता है। प्रबल अम्लीय विलयन की बात करें तो मिथिल ऑरेंज का रंग यहाँ पर क्या होता है लाल होता है, याद रखिए। ये रंग आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए अगर आपने पीएच वैल्यू जब पढ़ा था नोट्स में तो उसके रंग को ज़रूर आप लोग देख कर जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है निम्न में अम्लीय लवण है। सीधी सी बात है अम्ल का जो मेन गुण होता है वो होता है हाइड्रोजन, तो जिसमें हाइड्रोजन दिखे वही आपका अम्लीय हो जाएगा, तो ये आपका N A H S O four. संकर लवण पूछा है तो देखिए जिसमें इस तरह का डिब्बा रहेगा वो आप पहचान लीजिए, उसी को हम संकर लवण बोलेंगे। क्या ऐसा कोई यहाँ पर है? जी हाँ बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर सी ये आपका हो जाएगा संकर लवण। नंबर नेक्स्ट, किसी विलयन में मोल प्रति लीटर में हाइड्रोजन आयन सांद्रता दस घाते माइनस एक है, पीएच ज्ञात कीजिए। तो दस की घाते हाइड्रोजन आयन सांद्रता में कितना है माइनस वन, इसका पीएच कितना हो जाएगा वन। मैं बार बार आपसे बताता हूँ, इसी तरह से आप इसका आंसर देंगे। अगला है पच्चीस नंबर क्वेश्चन में दस हाइड्रोजन आयन सांद्रता सांद्रण एच प्लस जो है दस घाते माइनस पाँच मोल प्रति लीटर है, तो दस घात में माइनस में कितना है पाँच, तो ये प्लस में उत्तर आएगा इसका कितना पाँच, तो पीएच वैल्यू कितनी हो जाएगी इसकी पाँच, याद रखिएगा। ठीक, नेक्स्ट नंबर हम 26 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो 26 नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, एक विलयन में हाइड्रोजन आयन सांद्रता गुणते एक गुणते दस घाते माइनस सात है, तो इस विलयन का पीएच कितना होगा? सात, सिंपल है। सोडियम कार्बोनेट का जलीय विलयन जो है वो कैसा होता है? तो ध्यान दीजिए, सोडियम कार्बोनेट जो है वो एक क्षारीय विलयन बनाता है, ठीक, तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्षारीय विलयन। नंबर नेक्स्ट, सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर हमको क्या मिलेगा? जो सोडियम कार्बोनेट है आ, उसके जलीय विलयन में अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं तो हमको क्या मिलेगा? तो हमको मिलेगा N A two C O three into ten H two O. ये आपको पता होना चाहिए, ठीक, क्योंकि अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं तो आ, हमको यही मिलता है, आपने पढ़ा भी होगा इसको। नंबर नेक्स्ट, ऑक्सैलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है। ऑक्सैलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? नींबू, इमली, चींटी का डंक, टमाटर। हालांकि मुझमें मुझे डाउट है, लेकिन फिर भी मैं इस पर टिक लगा दे रहा हूँ टमाटर पर। अगर आपको इसका जवाब पता होगा तो बता दीजिएगा, ठीक, कि या मैं सही हूँ तो ये भी बताइएगा, बहुत दिन हो गया इसको पढ़े। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो टमाटर होगा। टमाटर में ऑक्सैलिक, नींबू में तो आपका सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, चींटी के डंक में फार्मिक अम्ल पाया जाता है, इमली में टार्टेरिक अम्ल पाया जाता है, मुझे याद आ गया, ठीक है। तो टमाटर इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। देखो नींबू में बता देता हूँ सिट्रिक अम्ल होता है, इमली में जो है आपका टार्टेरिक अम्ल होता है, और चींटी के डंक में आप सभी को पता होना चाहिए फार्मिक अम्ल होता है, ठीक। नंबर नेक्स्ट, आग बुझाने वाले यंत्रों में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। देखिए जिसमें कार्बोनेट होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड देता है, तो आग को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, तो कार्बोनेट इसमें है, इसलिए आपका N A two C O three सही जवाब हो जाएगा। नंबर नेक्स्ट, विरंजक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अब, अम्ल की अपक्रिया से गैस निकलती है। जो विरंजक चूर्ण है तो उसका सूत्र होता है C O, C O A C L two. तो आप इसमें जब आप इसको क्रिया कराएंगे तो कौन सी गैस निकलेगी, क्लोरीन गैस निकलेगी। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी एल टू हो जाएगा, ठीक। नंबर नेक्स्ट आपका जो 32 नंबर क्वेश्चन है, 32 नंबर क्वेश्चन आपका यहाँ पर है सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन। तो सल्फर डाइऑक्साइड देखिए एक अधातु ऑक्साइड है, जब आप इसमें जल से क्रिया कराएंगे तो देखिए एच टू ओ, तो ये एच टू एस ओ और एक और आ जाएगा तो आपका H two S O three, तो ये एक अम्ल बना देगा, इसलिए इसका जलीय विलयन कैसा हो जाएगा, अम्लीय हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर, निम्न में से कौन सा लवण केलासन जल नहीं रखता? केलासन मतलब क्रिस्टलीय जल। देखिए नीला थोथा कॉपर सल्फेट का सूत्र होता है C U S O four into five H two. अगर नहीं याद है तो लिख लो, नीला थोथा कॉपर सल्फेट मतलब C U S O four into five H two O. Baking soda, इसका फार्मूला होता है N A H C O three, तो इसमें कोई जल नहीं है, तो यही आपका सही जवाब होगा। धावन सोडा में डस्ट होता है, जिप्सम में अभी हम आप, आपको दिखाए ही हैं, ठीक है। तो ये आपका बेकिंग सोडा इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा।
नंबर नेक्स्ट, अम्ल, अम्लीय जल का संभावित पीएच है, जाहिर सी बात है सात से कम होना चाहिए, तो सात से कम यहाँ पर जो है अम्लीय वर्षा का या 6.2 के आसपास यहाँ पर होना चाहिए, या फिर फाइव, फाइव पॉइंट टू जाएगा तो ज़्यादा अम्लीय हो जाएगा, तो 6.2 हो जाएगा, ठीक। नंबर नेक्स्ट आपका क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है, क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है। इसे जानने के लिए देखिए, आप सभी लोग जब खा मतलब कि कभी कुछ खाते हो तो आपके मतलब कि कपड़ों पर गिर जाता है, तो उसके बाद आप उसको जब मतलब कि साबुन में घोलते हो तो वो मतलब लाल कलर का हो जाता है, लाल भूरा लाल हो जाता है, ठीक। तो सा-, जो साब आप खाए हो वो आपका हल्दी है, उसमें जो, जो भी आप सब्जी वब्जी खाते हो उसमें हल्दी होता है, और आप साबुन में क्षार होता है, तो जब वो, अ, क्षार के साथ गया तो कैसा हो गया, तो जाहिर सी बात है भूरा लाल हो गया, सिंपल सी बात है। इस तरह से भी आप याद रख सकते हैं। नंबर नेक्स्ट, किसी विलयन का पीएच मान तीन है, विलयन कैसा है, पीएच मान सात से कम है, विलयन आपका अम्लीय हो जाएगा। नंबर नेक्स्ट, सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? सल्फ्यूरिक अम्ल का अब इस पूरे जर्नी में सूत्र आप सभी को पता होना चाहिए, एच टू एस ओ फोर था, तो इसमें जो सल्फ, हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या होगी वो कितनी होगी, दो। पाचन के दौरान उत्पन्न जठर रस की पीएच होती है, तो वो अम्लीय होता है, पाचन में एच सी एल निकलता है, तो एच सी एल सात से कम ही होना चाहिए उसका पीएच मान, ठीक है, क्योंकि अम्ल है। जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए कौन सा पदार्थ उपयोग करते हैं? विरंजक चूर्ण का हम उपयोग करते हैं। तो आई होप कि आपको ये पूरा वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। थैंक यू सो मच. जय हिंद, वंदे मातरम।